सरकार दौरा भरे ही लोगों को सभी स्वास्त सुईधा मुहिया कराने का दवा किया जाता हो लेकिन उन्हीं के करमचारियों द्वारा उनकी योजनाव को पलीता लगाया जा रहा है मामला दिवरिया जिले का है जहां स्वास्त महकमे को शर्म सार करने वाला एक वीडियो तेजी से वारल हो रहा है वीडियो जिला अस्पताल परिसर का है इस वाइरल वीडियो में एक महिला और उसका मासूम बच्चा अपने बुजुर्ग परिजन को इस टेचर पर खीशते हुए नजर आ रही है वीडियो में साफ देखा जा रहा है कि एक महिला इस टेचर को आगे से खीच रही है तो वहीं उसका चार वश का मासूम बच्चा पीछे से धक्का दे रहा है दोनों इस मरीज को डॉक्टर के पास बैंडेज बंधवाने के लिए वार्ड से ले जा रही है बीते तीन जुलाई से महिला बुजूर को को लेकर जिला अस्पताल के सरजिकल वार्ड में यहां पर हर दूसरे दिन हड़ी विभाग में उसके परिजन का पट्टी बदली जाती है जिसके लिए वो उन्हें स्टेचर पर लाग कर ले जाती है वही महिला का कहना है कि जब स्वास्त विभाग के किसी भी कर्मचारी से इस्टेचर ढखेलने के लिए कहते हैं तो हमसे सुईधा शुल्ग 20-30 रुपए मांगे जाती है गरीबी की वज़े से हम रिश्वत नहीं देपाती तो हम लोग छेल कर ले जा रहा है थे पटी बदलवाने के लिए ले जा रहा है थे तीसरे एक दिन के आतर दे करके हम पटी बदलवाने के लिए जा रहे थे इस सम्वेदन शीर वीडियो वारल होने पार स्वास्त विभाग का कोई भी अधिकारी कुछ भी बोलने को तयार नहीं हुआ वीडियो वारल होने के बाद जीला अधिकारी जी खुद सामने आए और मामले पर किस तरह सफाई दे रहे हैं आप खुद देख लीजिए अब जीला अधिकारी जी कुछ भी कहें लेकिन वारल वीडियो साफ साफ बया कर रहा है कि अस्पताल में स्वास्त सुईधाओं की क्या इस्तिती बनी हुई है वाइरल वीडियो खुद बया कर रहा है कि गड़ी मरीजों के साफ कि इस तरीके से दिवरिया अस्पताल में व्यवहार होता है ब्यूरो रिपोर्ट ग्लोबल वाइस